नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सुरेश और आप देख रहे हैं Khet kisan jhunjhunu YouTube channel. Mandi live के इस नए वीडियो में आपका स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको सभी प्रकार की सब्जियों के मंडी भाव के बारे में जानकारी देने वाला हूं। पूरी जानकारी के लिए वीडियो को कंप्लीट देखें और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए और साथ में नोटिफिकेशन बेल भी ऑन कर दीजिए, क्योंकि इसी तरह के हेल्पफुल कंटेंट मैं इस चैनल पर डालता रहता हूँ। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले हम बात करेंगे भिंडी के बारे में। तो भिंडी का आज का बाजार रहा 25 से 28 रुपए केजी। आगे हम बात करते हैं तोरई के बारे में। तो तोरई का जो रेट है वो है 15 से 18 रुपये केजी। दोस्तों बात करें यहाँ पर खीरे की, तो खीरे का जो रेट है वो है 25 से 28 रुपये केजी। और अदरक की यहाँ पे अगर बात की जाए तो अदरक का जो आज का रेट है वो रहा तीस रुपये के जी। दोस्तों आगे हम बात करते हैं टमाटर की, तो टमाटर का आज का रेट रहा पैंतीस से चालीस रुपये के जी। मिर्ची की अगर यहाँ पे बात की जाए तो मिर्ची का जो रेट रहा वो रहा पैंतीस सॉरी पच्चीस से तीस रुपये के जी। और शिमला मिर्ची की अगर यहाँ पे बात की जाए तो शिमला मिर्ची का जो रेट है वो रहा पचपन से साठ रुपये के जी। दोस्तों हरे धनिया की अगर यहाँ पे बात की जाए तो हरा धनिया सौ रुपये से लेकर एक सौ बीस रुपये तक हरे धनिया की बिक्री यहाँ पे की गई है। मूली की अगर यहाँ पे बात की जाए तो मूली का जो रेट था वो सात से नौ रुपये के जी तक बिक्री की गई है मूली की। और अगर प्याज की यहाँ पे बात की जाए तो प्याज का रेट रहा बाईस से चौबीस रुपये के जी। अगर दोस्तों करेले की यहाँ पे बात की जाए तो करेले का आज का रेट रहा पंद्रह रुपये के जी। और हरी प्याज की अगर यहाँ पे बात की जाए तो हरे प्याज का जो रेट रहा वो रहा बीस रुपये के जी। आगे बात करते हैं दोस्तों लहसुन की, तो लहसुन का आज का रेट रहा चालीस रुपये के जी। और अगर नींबू की यहाँ पे बात की जाए तो नींबू का जो रेट रहा वो रहा चालीस से बयालीस रुपये के जी। आगे हम बात करेंगे दोस्तों घिया की, तो आज का जो घिया का रेट रहा वो रहा पंद्रह रुपये के जी। और जो देसी टिनसी होती है, जिसको टिंडा भी बोलते हैं, आपके यहाँ पे क्या बोलते हैं, टिनसी जो रही वो रही तीस रुपये के जी। टिनसी का जो देसी टिनसी है उसका काफ़ी अच्छा मार्केट चल रहा है और उसकी थोड़ी पैदावार कम की जाती है, इसलिए थोड़ा सा रेट इसका ठीक ठाक चल रहा है। पत्ता गोभी की यहाँ पे अगर बात की जाए तो पत्ता गोभी का जो रेट रहा वो रहा बीस से बाईस रुपये के जी। पत्ता गोभी में कोई बदलाव नहीं देखने को मिला भाव में, दो तीन दिन से सेम ही बने हुए हैं भाव, पाँच छः दिन से। और अगर ककड़ी की यहाँ पे बात की जाए तो जो तरिया ककड़ी होती है उसका जो रेट रहा वो रहा बारह से पंद्रह रुपये के जी। और अगर दोस्तों फूल गोभी की यहाँ पे बात की जाए तो फूल गोभी का जो रेट रहा वो रहा बीस से बाईस रुपए के जी। दोस्तों आने वाले दिनों में फूल गोभी की रेट की बात की जाए तो आने वाले दिनों में फूल गोभी के रेट काफ़ी ठीक ठाक होने वाले हैं, क्योंकि शुरुआती सीज़न में फूल गोभी के हर साल थोड़े डाउन ही रहते हैं भाव। अक्टूबर के लास्ट सप्ताह में से लेकर और नवंबर तक इसके फूल गोभी के जो भाव हैं वो काफ़ी अच्छे रहते हैं और इस साल भी शायद अच्छे ही रहेंगे। दोस्तों आज का वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके आप ज़रूर बताइएगा और वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लीजिएगा और नोटिफिकेशन बेल भी ऑन ज़रूर कर दीजिएगा। धन्यवाद।